हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel math solution में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग graph copy में डिनोट करके आपको मैं समझाने वाला हूं कि कितने चतुर्थांश होते हैं और प्लस माइनस का जो खेल है वो किस तरीका से करते हैं। तो वीडियो को आप लोग अंत तक जरूर देखिएगा और यदि मैथ्स से रिलेटेड आप लोगों को इसी तरह वीडियो चाहिए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। तो सबसे पहले हम लोग एक graph copy ले लिए, आपको किसी भी नॉर्मल शॉप पर मिल जाएगा। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, एक इंच की सहायता से हम लोग इस पर यहाँ बीच में इस तरीका से लाइन को अच्छी ढंग से रख कर इसको यहाँ पर रेखा खींच लेंगे। तो हमने यहाँ पर लाइन पर रख दिया, अब हमें यहाँ रेखा खींच लेना है। तो चलिए हम लोग यहाँ पर एक लकीर खींच लिए हैं। इस साइड से लकीर खींचने के बाद आपको क्या करना है, फिर से इस साइड से ऐसे करके आपको यहाँ पर भी एक लकीर खींच देना है। तो हमने यहाँ पर इंची को रखा और ध्यान रखें कि आप लोग सही ढंग से खींचे, टेढ़ा मेढ़ा ना करें। तो खींचने के बाद आपको क्या करना है, अब देखिए यहाँ से इसको यहाँ पर इस तरीका से सिंबल कर दे सभी जगह, नीचे भी और दायां बायां भी। इसको बोलते हैं एक्स अक्ष। क्या बोलते हैं? एक्स अक्ष। और ये इसको बोलते हैं एक्स डैश। क्या? एक्स डैश अक्ष। ये है वाई अक्ष। ये क्या है? वाई अक्ष। ये है वाई डैश अक्ष। ठीक, अब देखिए ये तो हमने कर दिया। अब यहाँ पर डिनोट करना, देखिए यहाँ पर अब इसको भी एक, ये देखिए छोटी लाइन है, एक मोटी लाइन है, तो ये यहाँ से आपको एक दो तीन मानना। जैसे ये एक हो गया, ये दो हो गया, ये तीन हो गया, ये चार हो गया, ये पाँच, ये छः। हाँ, अगर आपको इसी में छोटा छोटा करना होगा तब आप लोग इसको एक मानिएगा, इसको दो तीन चार इस तरीका से। लेकिन हमें आपको समझाना है इसलिए मैंने बड़ी लाइन को ही लिया है। उसके बाद ये तो मूल बिंदु यानी जीरो हो गया। अब इधर जब आएंगे, इसी में इधर आएंगे तो इसी को माइनस में दर्शाएंगे, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच। सेम उसी प्रकार वाई अक्ष जिधर है उधर जाएगा पॉजिटिव में, तो हम लोग लिखेंगे एक, ये हो जाएगा दो, ये हो जाएगा तीन, ये चार, ये पाँच। और इसी का जस्ट नीचे आएंगे तो माइनस में आ जाएगा, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, और भी आगे हम लोग बढ़ सकते हैं। अब देखिए आपको समझना पड़ेगा, जब आप लोग घड़ी को देखे होंगे, घड़ी, तो घड़ी में जो सुई होती है, सुई वो कुछ इस प्रकार घूमती है, यानी हम लोग को इस तरीका से घूमती है, ठीक, क्लॉकवाइज। तो इधर भी ये जो होगा प्रथम चतुर्थांश।
और ये जो होगा द्वितीय चतुर्थांश होगा। क्या होगा? द्वितीय चतुर्थांश। ये हो जाएगा तृतीय चतुर्थांश। ये क्या हो जाएगा? तृतीय चतुर्थांश। ये हो जाएगा चतुर्थ चतुर्थांश, चतुर्थ चतुर्थांश। ठीक, ये तो हम समझ गए कि ये प्रथम हो गया, ये द्वितीय हो गया, ये तृतीय हो गया, ये चतुर्थ। अब आपको समझाना है इस पर डिनोट कैसे कहिएगा। अगर आपको दे देगा कि आपको क्या करना है, तीन दो किस चतुर्थांश में आता था, हमको सिंबॉलिक में देखना। जब भी तीन दो वाला बात हो, जैसे यहाँ पर बोल देगा तीन दो, तो इसका मतलब हमको दोनों पॉजिटिव में है, यानी एक्स अक्ष भी पॉजिटिव, वाई अक्ष भी पॉजिटिव। तो हम लोग तीन पहले चलेंगे, ये एक्स को बताता है, ये वाई अक्ष को। सबसे पहला क्या हो जाएगा, एक्स अक्ष। तो इधर हम लोग चलेंगे तीन पर, तो एक दो तीन यहाँ पर है। उसके बाद वाई के सिंबॉलिक में जाना है दो पर, दो यहाँ है, इन दोनों जहाँ मिलता है तो देखिए यहाँ पर हम लोग तीन से ऊपर हल्का खींच लेंगे। अभी आपको समझाने के लिए मैं कर रहा हूँ, बाद में जब सीख जाइएगा तो डायरेक्ट आपको याद हो जाएगा। तो इसको हम लोग यहाँ पर मिला लेते हैं, तो हम यहाँ पर अस्थिर से मिला लेते हैं। ये जो पॉइंट आ गया, ये पॉइंट यही है तीन दो, क्या है तीन दो। ठीक, इसी तरह अगर आपको दे देगा कि माइनस एक और तीन, तो माइनस एक यहाँ है और तीन यहाँ है, इन दोनों का जो पॉइंट होगा जहाँ पर ये दोनों मिलती है, जैसे यहाँ पर ध्यान से देखिए, मैं हाथ से ही कर देता हूँ, लेकिन आपको इंची से करना है, सीधे होगा। तो तीन ये जहाँ मिलता है, ये नहीं कि माइनस एक तीन हम बोले माइनस एक तीन, तो आप क्या करिए, पहले तीन का मत ले लीजिएगा इधर, क्योंकि पहले जो बोलता है वो एक्स अक्ष के बारे में बोल रहा है, दूसरा जो बोलता है वाई अक्ष, इसीलिए पहले वाले को हम लोग भुज बोलते हैं, दूसरे को कोटि बोलते हैं। ठीक, तो आइए अब हम लोग तीसरे में चतुर्थांश में चलते हैं। अगर दोनों ऋणात्मक में होगा, क्या होगा, ऋणात्मक में, दोनों निगेटिव होगा, तब आपको इस घर में आना है। जैसे माइनस दो और माइनस तीन कहेगा, तो माइनस दो किसका लेंगे, एक्स का, तो माइनस दो यहाँ है, और वाई का क्या लेंगे, माइनस तीन। दोनों को देखेंगे कहाँ बनता है, तो यहाँ है, यही पॉइंट क्या हो जाएगा, माइनस दो और माइनस तीन। अब हमने इस तरह नहीं पढ़ा है, आपको करते करते सीख जाइएगा तो आपको इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन शुरुआती दौर में अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो इंची से खींच लीजिए, उसके बाद डिनोट कर लीजिए। हाँ, रही बात, बहुत लोगों को दूसरा और चौथा में कंफ्यूजन होता है। दूसरा में पहले क्या है, माइनस, तब है प्लस। हाँ, इसका सबका चिन्ह लिख लीजिए, जैसे इसका प्लस प्लस, इसका हो जाएगा माइनस प्लस, इसका होता है माइनस माइनस, और इसका होता है प्लस माइनस। यही चिन्ह मेन है, इसी से आप पकड़ सकते हैं कि मैं ये जो है किस चतुर्थांश में है, ठीक। तो पहला अगर इसमें प्लस बोलेगा और दूसरा माइनस, जैसे बोलेगा कि पाँच माइनस दो, अब ये मत समझिएगा ये माइनस नहीं है, ये ध्यान दीजिए यहाँ पर हमने इसमें कुछ नहीं लिखा, ये सब जो डिनोट किया यहाँ पर ये सब माइनस दिया गया है, क्या है, माइनस है, ठीक। यहाँ पर हमने ऐसे लिखा था, इसको माइनस मत समझिए, ये हम पार दिए थे आपको समझाने के लिए, लेकिन ये सब क्या है माइनस में, ऊपर इसका पॉजिटिव है। तो देखिए हमने बोला अगर आपको यहाँ पर डिनोट करना, जैसे कि दो माइनस चार करना होगा तो दो यहाँ है माइनस चार यहाँ है, दोनों मिलता है यहाँ, तो ये जो बिंदु होगा दो माइनस चार हो जाएगा। ये था बेसिक पॉइंट, और इसी बेसिक पॉइंट को अगर आप जान लेते हैं तो ग्राफ में बहुत ही इसका यूज है। तब आपको ये बेसिक अगर जानते हैं तभी आप आगे बढ़ सकते हैं, ठीक। तो फिर से मैं एक बार समझा देना चाहता हूं कि चतुर्थांश जो होते हैं, प्रथम चतुर्थांश का सिंबल होता है प्लस प्लस, क्या होता है प्लस प्लस, और द्वितीय चतुर्थांश का होता है माइनस प्लस, क्या होता है माइनस प्लस, तृतीय चतुर्थांश का होता है माइनस माइनस, ठीक, और चतुर्थ चतुर्थांश का होता है प्लस माइनस। अगर आप सीख गए होंगे तो आप लोगों को क्या करना है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, और साथ ही साथ आपको मैं यहाँ पर दो सवाल देता हूँ जिसे आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है कि इसका क्या उत्तर होगा, और वो सवाल क्या है तो वो सवाल देख लीजिए। आपको मैं दे रहा हूँ पाँच सात, ठीक, उसके बाद दे रहा हूँ चार माइनस तीन, ये दोनों को आपको बताना है किस चतुर्थांश में है, किस चतुर्थांश में है, आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर इसको बताना है, ठीक। तो I hope कि आपको यह छोटा सा वीडियो अच्छा लगा होगा, और इसी तरह इंटरेस्टिंग और भी मैथ के रिलेटेड मतलब आपको अगर देखना होगा तो आप लोग इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल पर आपको जेन्युइन जानकारी मिलता है। तो मिलिए नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।